पाकिस्तान नाम तो आपने सुना ही होगा। ये वो मुल्क है दोस्तों जिसे कि दुनिया में जितने भी लोग हैं उसमें से सिर्फ पाकिस्तान के लोग ही ऐसे हैं जो अपने देश को सुपर पावर समझते हैं। उनका J F seventeen fighter jet दुनिया का सबसे अच्छा फाइटर जेट है। उनके पीएम इमरान खान दुनिया के सबसे बेस्ट क्रिकेटर रह चुके हैं। सब कुछ पाकिस्तानियों के हिसाब से पाकिस्तान में अच्छा है। लेकिन आपको मैं पूरी वीडियो में क्या घटना हुई है वो बताऊं, पर उससे पहले इमेजिन करिए कि आपने कोई कार लोन लेके रखा हुआ है और उस कार लोन को किसी रीज़न की वजह से आप चुका नहीं पा रहे हैं, तो आपको ज़्यादा बेइज्जती अगर वो बैंक आपसे कार लेती है वापस तो कब होगी आपको ज़्यादा बेइज्जती की महसूस? तीन ऑप्शन है आपके पास। पहला कि आप कार लोन चुका नहीं पा रहे हैं इसलिए आपने खुद ही अपनी कार बेच के बैंक को लोन वापस कर दिया। दूसरी सिचुएशन ये है कि आप कार लोन चुका नहीं पा रहे हैं पर कार आपको रखना है, चाहे वो आपकी मजबूरी या आपका शौक, और इस केस में बैंक आता है और आपके घर पे से कार खींच के ले जाता है। और तीसरी सिचुएशन है कि आप कहीं बाहर घूमने गए हैं और आपको बैंक वाले उस जगह जाके आपको कार से उतार देते हैं और वहाँ से आपकी कार खींच के ले जाते हैं। इसमें से सबसे ज़्यादा बेइज्जती आपको कहाँ फील होगा? अपने थॉट को कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। वैसे मेरे हिसाब से ज़्यादा बेइज्जती फील होगी जब आप कहीं बाहर अपनी कार से गए हो और आपको निकाल के बाहर फेंक के आपकी कार को ले जाए बैंक वाला। तो सेम ऐसा ही दोस्तों पाकिस्तान के साथ हुआ है। मतलब इतनी बड़ी बेइज्जती आप एक बार महसूस करिएगा कि क्या हुआ। एक्चुअल में दोस्तों पाकिस्तान कर्ज से दबा हुआ है। कितनी ज़्यादा कर्ज से दबा हुआ है अगर मैं इसकी बात करूं तो पाकिस्तान में प्रति व्यक्ति कर्ज, आप आज तक आपने सुना होगा कि प्रति व्यक्ति आय, लेकिन मैं आपको आज प्रति व्यक्ति कर्ज बता रहा हूं पाकिस्तान में जो है वो एक लाख तिरपन हज़ार छः सौ नवासी करोड़ रुपए है। तो यानी कि वहाँ पे जब कोई बच्चा पैदा होता है तो उसके ऊपर इतना कर्ज होता है, लगभग आप एवरेज ये समझ सकते हैं। तो पाकिस्तान की जो एयरलाइंस है वहाँ की गवर्नमेंट एयरलाइंस यानी कि पीआईए यानी कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस, इसके पास जितने भी प्लेन्स हैं सब लीज पे लिए हुए हैं। तो इसी में से एक प्लेन था boeing 777 का। ये प्लेन को पाकिस्तान ने लीज पे लिया था एक वियतनाम की कंपनी से, पर जो लीज का पैसा था वो पाकिस्तान पिछले छः महीने से ज़्यादा से नहीं दे रहा है, जिसकी वजह से उस कंपनी ने केस किया यूके के कोर्ट में। ध्यान रखिएगा, यूके के कोर्ट में केस चला, केस अभी चल रहा है। लेकिन इसी बीच मलेशिया के कोर्ट में भी ऑब्वियस है इसका केस हुआ ही है। उसके बाद मलेशिया के एक लोकल कोर्ट ने, वो भी वहाँ की सुप्रीम कोर्ट नहीं, वहाँ की एक लोकल कोर्ट ने कुआलालंपुर में ऐसा आदेश सडन दिया कि पाकिस्तान के एक विमान को कब्जे में ले लिया जाए। और पाकिस्तान का ये जो Passenger Plane था ये पाकिस्तान से कुआलालंपुर यानी कि मलेशिया में उतरा और उसके बाद इसे तुरंत ही वापस आना था Passengers को लेके दूसरे Passengers को। इस प्लेन में कुआलालंपुर में Passengers बैठ भी चुके थे, लेकिन उसके बाद मलेशियन गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल्स हैं वो आते हैं और पाकिस्तान के लोगों को वहाँ से प्लेन में बैठे हुए लोगों को, उसके क्रू को, पायलट को, सबको उतार दिया जाता है और उस प्लेन को जब्त कर लिया जाता है। एक बार इमेजिन करके देखिए कि उस समय उस प्लेन में जो भी पाकिस्तान के लोग सवार होंगे उन्होंने अपने मुल्क को कितना कोसा होगा कि इस लेवल की अगर बेइज्जती आपकी इंटरनेशनल बेइज्जती हो, इवन ये बेइज्जती भी नहीं है, उन लोगों के लिए ये बेइज्जती हो सकता है हो, लेकिन पाकिस्तान के लिए अगर बात की जाए और इमरान खान जैसे लोगों के लिए तो ये बेइज्जती नहीं है, बल्कि बेइज्जती को भी बेइज्जत करना हुआ या बेइज्जती खराब करना आप इसे कह सकते हैं। तो इस तरह की भयंकर वाली बेइज्जती पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के साथ हुई है। और आपको ये भी बता दूं, मलेशिया वो कंट्री है जिसने कश्मीर इशू पे इमरान खान यानी कि पाकिस्तान का साथ दिया था और भारत के खिलाफ स्टेटमेंट पास किया था। लेकिन आप देखिए पैसा कितनी बड़ी चीज़ है। कुछ दिनों पहले तक मलेशिया के पीएम जो थे, वहाँ के जो एक्स पीएम है, वो मुस्लिम मुस्लिम भाई भाई वाली बात पे एक दूसरे का सपोर्ट कर रहे थे और तो कोई रीज़न था नहीं भारत के खिलाफ जाने का, तो इसलिए वो इस्लामिक कंट्री हैं दोनों, तो इसलिए सपोर्ट कर रहे थे कश्मीर इशू पे। लेकिन जब पैसे की बात आई तो आप देखिए पैसे में कितनी बड़ी ताकत होती है, हर चीज़ से ऊपर है पैसा। इसका मतलब कि मलेशिया ने इतनी भयंकर बेइज्जती करते हुए पाकिस्तान के Passengers को उतार के उनका प्लेन कब्जे में ले लिया। अब पाकिस्तान वाले आगे क्या करेंगे ये तो वक्त बताएगा, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया के अकॉर्डिंग अगर आप मानते हो तो अगर ये जो कर्ज है ये 14 मिलियन का है फिलहाल इस प्लेन के लिए, तो अगर ये 14 मिलियन डॉलर का कर्ज पाकिस्तान एक साथ पे कर देता है तो उनको ये प्लेन वापस मिल जाएगा। लेकिन प्लेन तो वापस मिल जाएगा, पर जो इज्जत गई है वो वापस अब कभी भी नहीं मिल पाएगी, भले से आप वो प्लेन खरीद ही लीजिए। तो ये बेसिकली इस समय पाकिस्तान की हैसियत है। और इनके जो मंत्री हैं वो सब पाव पाव भर के एटम बॉम्ब, ये बॉम्ब, वो बॉम्ब, जे एफ सेवनटीन फलाना ढिमका करते हैं। आप इमेजिन करिए कि इस देश की क्या हालत होगी जिस देश में पैसेंजर विमान को कोई दूसरा देश कब्जे में ले ले रहा है, उस देश की असल में हालत क्या होगी। और इस देश और इस देश के बहुत सारे लोग हैं जो कि किस अंधविश्वास में जीते हैं और जे एफ सेवनटीन पे घमंड करते हैं। अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।